आज ना हम बहुत अलग तरीके से कटहल की रेसिपी बनाने वाले हैं। दोस्तों, कटहल की सूखी सब्जी बनाने वाले हैं। वैसे ग्रेवी वाली तो बहुत लोग बनाते हैं, आप सब भी बनाते ही होंगे कटहल की सब्जी, लेकिन दोस्तों मुझे पूरा भरोसा है इस तरीके से नहीं बनाते होंगे। बेहद स्वादिष्ट, जो आपके आपको खाने में बिल्कुल नॉनवेज वाला फील देने वाला है। दोस्तों आप इसे, आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि इसके साथ रोटी चावल या किसी कोई और चीज़ सर्व करे। आप चाहो तो इसको बिल्कुल खाली सब्जी भी खा सकते हो, बड़े शौक से खाओगे। आज की सब्जी ऐसे बनने वाली है। हम हमेशा इसी तरीके से कटहल की सब्जी बना के खाते हैं। आपने बहुत बार कटहल की सब्जी की रेसिपीज़ देखी होंगी, वीडियोस देखी होंगी, लेकिन दोस्तों इस तरीके की रेसिपी आपको कहीं नहीं मिलने वाली, ऐसी वीडियो आपको कहीं नहीं मिलने वाली। एक बार इस वीडियो को पूरा देखिए, बने रहिए एंड तक हमारे साथ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप भी ऐसी सब्जी बना पाएंगे, खा पाएंगे और खिला पाएंगे सबको। वीडियो को आगे बढ़ा लेते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं chanchal, आप सभी का स्वागत है Rc food kendra में।
हेलो फ्रेंड्स, और मैं हूं राहुल, आप सभी का स्वागत है Rc food kendra में। सो फ्रेंड्स, हमने ये आधी किलो कटहल लिया है, जिसे हमने मार्केट से ही कटवा लिया था, क्योंकि ये घर पे थोड़ा काटना टफ होता है। अब आप बोलेंगे कि ये थोड़ा डिसकलर टाइप हो रहा है। दोस्तों हमने ये कल शाम को लिया था, इसीलिए हल्का सा डिसकलर हो गया है। तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ ब्रीफ में। आ, ये ना आप जब भी, भी ख़रीदें इस बात का खास ख्याल रखें कि ये वाइट होना चाहिए, इसमें येलोनेस नहीं होनी चाहिए। ये बीज जब आप हटा के देखें ना हल्का सा, तो आपको वैसे भी येलोनेस नज़र आ जाएगी। तो आपको पीलापन वाला बिल्कुल नहीं लेना, एकदम वाइट लेना है। अगर पीलापन लेंगे तो वो पका हुआ होगा और वाइट लेंगे तो वो कच्चा होगा। सब्जी हमेशा कच्चे कटहल की ही बनाई जाती है, अच्छी बनती है। अगर पका हुआ ले लेंगे तो उसकी सब्जी अच्छी नहीं बनेगी। तो दोस्तों इसको हम दो से तीन पानी में एक बार धो लेंगे। तो दोस्तों हमने इसको दो से तीन बार वॉश कर लिया है। अब इसको हमें करना है फ्राई। तो चलिए गैस ऑन कर लेते हैं।
दोस्तों सबसे पहले हम ऑयल डाल लेंगे। दोस्तों इसे सरसों के तेल में बनाइएगा। सरसों के तेल में ये सब्जी सच में बहुत स्वादिष्ट बनती है। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई करें या शैलो फ्राई करें, पर इसे फ्राई करना ज़रूरी है। इसे फ्राई ज़रूर करें, इसका जो असल मज़ा है ना जब ही आएगा। दोस्तों हम इसे हाई फ्लेम पे कटहल को फ्राई कर लेंगे। तो मैं ये शैलो फ्राई कर रही हूँ सारे कटहल को।
दोस्तों थोड़ा सा केयरफुली डालिएगा, क्योंकि तेल गर्म है तो छींटे पड़ सकते हैं, तो थोड़ा आराम आराम से डालिएगा। आ, दोस्तों आ, बहुत ज़्यादा इसमें ना डालें तेल में, जो ताकि ऐसा हो कि कहीं फ्राई ना हो, फ्राई अच्छे से होना चाहिए, इसलिए हम दो बार में इसको फ्राई करने वाले हैं।
कटहल को दोस्तों हमें लाइट ब्राउन करना है, गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। इसे हम बिल्कुल लाइट ब्राउन करेंगे। चलिए दोस्तों अब हम इसे पलट लेते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारे सारे कटहल ब्राउन हो गए हैं। इस तरीके से ब्राउन करना है हमें दोस्तों। अब हम इसे निकाल लेते हैं।
दोस्तों, एक बार हमारे तरीके से ये सब्जी बनाओगे ना, सच में मज़ा आ जाएगा खाने में। तो आप इसे एक बार बनाइएगा ज़रूर इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, मैंने सारे कटहल फ्राई कर लिए हैं और ये आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए ये आधा पक चुका है। अब आधा हम इसे मसाले में पकाएंगे। तो ये जो तेल बचा है दोस्तों, इसमें से हम ऑयल निकाल लेते हैं और इसी में हम मसाला बना लेते हैं। दोस्तों देखिए, इसमें से हमने आधा तेल निकाल लिया है। इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा। दोस्तों जीरा ब्राउन होने के बाद दो मीडियम साइज़ के चॉप्ड प्याज डाल देंगे। दोस्तों प्याज को बिल्कुल बारीक काट के डालिएगा, अच्छे से मिला लेंगे। लहसुन अदरक को कूट के डाल देंगे एक चम्मच, अच्छे से मिला लेंगे। प्याज हल्का सौते होने के बाद इसमें हम डाल देंगे ये हरी मिर्च। तो दो से तीन हरी मिर्च बारीक चॉप करके डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे और गोल्डन ब्राउन कर लेंगे प्याज को। प्याज गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसमें हम तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ग्रेट करके डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे और इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, अच्छे से मिला लेंगे दोस्तों और ढक के दो से तीन मिनट तक टमाटर को पका लेंगे।
सो फ्रेंड्स, चलिए एक बार देख लेते हैं इसको भी। एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें टाइम आ गया है मसाला डालने का। आधा छोटा चम्मच हम हल्दी डाल रहे हैं। और दोस्तों ये है पिसी लाल मिर्च तीखी वाली, ये हम डेढ़ चम्मच डाल रहे हैं। आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसा आप तीखा खाते हैं उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। पिसा धनिया ये हम डेढ़ चम्मच डाल रहे हैं। और दोस्तों ये है एक छोटा पैकेट मीट मसाला, इसमें करीब करीब एक चम्मच मीट मसाला है, तो हम मीट मसाला डाल देंगे इसमें। बिल्कुल फ़िक्र मत कीजिए दोस्तों, अगर आप नॉनवेज नहीं खाते हैं तब भी, भी फ़िक्र मत मत कीजिए, ये सिर्फ एक मसाला है, तो इसमें नॉनवेज वाली कोई बात नहीं है, खाली टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। कई लोग होते हैं कि ये जो नॉनवेज के तौर पे भी खाना चाहते हैं, जो लोग वेजिटेरियन होते हैं, तो ये उनके लिए बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनने वाला है। तो इस बात की आप फ़िक्र मत कीजिए कि हम मीट मसाला डाल रहे हैं, इसमें नॉनवेज जैसी कोई चीज़ नहीं है। तो दोस्तों हमने मसाला डाल लिया है, अब इसको एक बार अच्छे से मिला लेना है। सो दोस्तों फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। जो भी वीडियोज़ हम आपके साथ शेयर करेंगे उन सभी की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगी। तो दोस्तों हमने इसको कर लिया है मिक्स। अब गैस का फ्लेम कर देना है लो, और लो फ्लेम पे ही हमें इसको ढक के पका लेना है। ढक देते हैं दोस्तों, इसका मसाला अच्छे से पकना चाहिए जब ही टेस्ट आएगा। तो हम इसका मसाला पका लेते हैं फ़िलहाल ही में। चलिए दोस्तों देख लेते हैं एक बार। हम्म, दोस्तों ये देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया है, आप देख पा रहे हैं मसाले ने बहुत अच्छे से तेल छोड़ दिया है। इसका मतलब ये है कि हमारा मसाला रेडी है, पक चुका है अच्छे से। चलिए अब टाइम आ गया है इसके अंदर कटहल डालने का। तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने साथियों के साथ, जो लोग वेजिटेरियन हैं और नॉनवेज का मज़ा लेना चाहते हैं ख़ास तौर पे, उन सभी के साथ ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा, या फिर जो कटहल की सब्ज़ी बनाना चाहते हो, क्योंकि दोस्तों बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनने वाली है आज की ये सब्ज़ी। अब इसको मिक्स कर लेते हैं, मिला लेते हैं एक बार अच्छे से। तो हमने इसको अच्छे से मिला लिया है। अब दोस्तों इसको एक बार और ढक के और पकने के लिए छोड़ देते हैं कम से कम दो मिनट के लिए। और ध्यान रखिएगा दोस्तों इस बात का कि फ्लेम इसका हाई बिल्कुल नहीं करना है, गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है।
दोस्तों दो मिनट हो गए हैं, अब हम इसे देख लेते हैं और एक बार मिला लेते हैं। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, मिला लेते हैं अच्छे से। वैसे दोस्तों आपको किस तरीके से ये सब्ज़ी पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सूखी सब्ज़ी अच्छी लगती है ग्रेवी वाली, और आप कौन से स्टेट से देख रहे हो वो भी मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे।
तो चलिए दोस्तों एक बार देख लेते हैं इसको अब। सो दोस्तों हमारी सब्जी रेडी हो चुकी है। अब इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। ये देखिए हम इसमें डालने वाले हरा धनिया, इसको अच्छे से मिला लेंगे। सो दोस्तों आप देख पा रहे हैं इसकी रंगत कितनी लाजवाब लग रही है ये सब्जी। और रही जो है कि तरीदार जो सब्जी, ग्रेवी वाली तरीदार जो सब्जी होती है, वो भी हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं कुछ दिनों बाद। जैसे वो सब्जी बन जाएगी हम उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप वहां से जाके देख सकते हो। तो दोस्तों अब हम कर देंगे गैस बंद। तो चलिए दोस्तों करते हैं सर्व। सो फ्रेंड्स सच बताइएगा सब्जी आपको वाकई में देखने में कैसी लग रही है। एक बार बस इस तरीके से बना के देखिए हमारे तरीके से ये सब्जी, आप गारंटी है हमेशा कटहल इसी तरीके से बनाएंगे। धनिए से हम गार्निशिंग कर लेंगे। चलिए हमने इसको फ़िलहाल में सर्व कर लिया है, अब रेडी टू ईट है। अब आप इसको चावल के साथ, रोटी के साथ, पूड़ी के साथ, किसी भी चीज़ से आप इसको खा सकते हैं, या फिर आपका खाली सब्जी खाने का भी मन करे तो बड़े शौक से खाइए ये सब्जी और जो है कि मज़े लीजिए। टेस्ट भी कर लेते हैं। यकीन मानिए दोस्तों इसके साथ किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप चाहे तो खाली सब्जी से भी पेट भर सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही है सब्जी। चलिए दोस्तों अब आप लीजिए इस सब्जी का मज़ा, और अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए bye bye and take care.
Bye bye and take care.